Hello students, welcome back to our channel. तो आज हम करने वाले हैं exercise 9.1 class 10th का। सबसे पहले हम करेंगे question नंबर 13। तो देखिए इसमें क्या कह रहे हैं, as observe from the top of a 75 metre high light house. सबसे पहले हमें एक बनाना है लाइट हाउस जिसकी हाइट है 75 मीटर। यहाँ पर लिख लेते हैं 75 मीटर, ठीक है। As observe from the top, यानी कि इसके टॉप से ऑब्जर्व किया जा रहा है। तो ऑब्जर्वर कहाँ पर है? इसके टॉप पर है। क्या ऑब्जर्व किया जा रहा है? The angle of depression of two ships 30 degree and 45 degree, यानी कि यहाँ पर है दो शिप है। सी लेवल की बात हो रही है, देखिए ये है सी लेवल, इस पर दो शिप आ रहे हैं। एक मान लेते हैं शिप, हम मान लेते हैं पॉइंट ए पर और एक मान लेते हैं हम पॉइंट बी पर। दोनों पॉइंट पर शिप्स हैं। तो इनके angle of depression दिए हुए हैं 30 डिग्री और 45 डिग्री, ठीक है। तो देखिए ये मैंने बना लिया, यहाँ से ऑब्जर्व जो कर रहा है उसको। अब एंगल हमें बनाने के लिए सबसे पहले एक हॉरिजॉन्टल लाइन चाहिए होती है। एक हॉरिजॉन्टल लाइन, ये देखिए ये कौन सी लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन। इस हॉरिजॉन्टल लाइन के थ्रू ही हम एंगल बनाते हैं। अब angle of depression दिए हुए हैं, देखो तो ये इतना एंगल कितना होगा, दो एंगल बन रहे हैं ना, एक एंगल है 30 डिग्री, तो ये वाला होगा 30 और ये बड़े वाला एंगल कितना होगा 45 डिग्री। Angle of depression हमेशा ऊपर से नीचे की तरफ बनते हैं, बन गया। अब देखो, if one ship is exactly behind the other, ये कह रहे हैं जो एक शिप है वो दूसरे के बिहाइंड मतलब पीछे है, on the same side of the light house, light house के सेम साइड पर है। आप देख सकते हैं लाइट हाउस के राइट हैंड साइड पर दोनों शिप हैं। Find the distance between the two ship, हमें क्या बताना है, इन दोनों शिप्स के बीच की डिस्टेंस बतानी है, यानी कि हमें ए से बी तक की डिस्टेंस फाइंड करनी है। हमें क्या फाइंड करना है, ए बी। क्लियर हुआ? और इसको भी नाम दे देते हैं पी डी, ठीक है। तो हमने मान लिया let the height of the light house, let the height of the light house is, ठीक है, हमने मान लिया कितनी मान ली, सी डी, और हमें सी डी दे रखा है 75 मीटर, क्वेश्चन में ही दे रखा है, आप पढ़ सकते हैं 75 मीटर हाई लाइट हाउस, ठीक है ना। चलिए अब हमें क्या फाइंड करना है, ए बी, वो भी मैंने लिख लिया है। एक बात आपको समझनी पड़ेगी, हमने क्लास नाइन्थ में भी पढ़ा था कि ये देखिए ये एंगल कौन से होते हैं, ये होते हैं ऑल्टरनेट एंगल्स। तो ये ऊपर देखो 30 डिग्री है, तो यहाँ पर भी कितना आएगा, 30 डिग्री। देखिए ध्यान से, ये एंगल हमारे सामने 30 है ऊपर, है ना, तो नीचे ये क्या होगा, ऑल्टरनेट एंगल, और ऊपर 30 है तो नीचे यहाँ पर भी क्या बनेगा, 30 डिग्री। ठीक है, ये ट्रांसवर्सल का काम कर रही है सी बी। ऐसे ही अगर मैं दूसरी तरफ देखूं तो ये मेरा एंगल कितना है, ये पूरा एंगल यहाँ तक ये है 45 डिग्री। तो अगर मैं इसको नीचे एक्सटेंड करूं और यहाँ देखूं तो ये क्या होगा, ये ऑल्टरनेट से 45 हो जाएगा। क्लियर हुआ? तो देखिए यहाँ पर ये एंगल कितना हो गया, 45 डिग्री। ठीक है ना। वैसे मैंने आपको एक बात बताई थी पिछली वीडियोस में कि यहाँ पर देखो, जैसे मान लो लाइट हाउस है, ठीक है, लाइट हाउस के जितनी पास पॉइंट होगा एंगल ज़्यादा होगा, जितनी दूर पॉइंट होगा एंगल कम होगा। तो यहाँ पर देखो दूर जा रहे हो तो 30 है, पास आ गए तो 45 है। समझ में आ गया? ऐसे भी देख सकते हैं। चलिए, वैसे मैंने आपको ऑल्टरनेट से बता दिया है। यहाँ पर हम लिख लेंगे एंगल, इसको भी कुछ नाम दे देते हैं एफ सी बी। जो एंगल एफ सी बी है वो किसके इक्वल है, सी बी डी के, वो सी बी डी के इक्वल है। और कितना है ये एंगल, 30 डिग्री। और रीजन क्या होगा इसका, alternate angle. Similarly F C A, angle F C A, ये एंगल किसके इक्वल हो जाएगा, सी ए डी के, एंगल सी ए डी के, और ये हो जाएगा हमारा 45 डिग्री। इसका रीजन क्या देंगे हम, ऑल्टरनेट एंगल्स। ठीक है, ये हमें सब कुछ लिख के दिखाना होता है। बाकी देखिए अब करेंगे कैसे इस क्वेश्चन को हम। सबसे पहले हम एक राइट एंगल ट्राइंगल उठाते हैं। यहाँ पर देखते हैं एक ट्राइंगल है सी डी ए, तो मैं लिख रहा हूँ इन ट्राइंगल सी डी ए। इस ट्राइंगल में अगर मैं टेन फोर्टी फाइव का फॉर्मूला लगाऊं, tan forty five is equals to perpendicular upon base. Perpendicular क्या होगा हमारा सी डी और बेस होगा हमारा ए डी। देखिए इस ट्राइंगल के अंदर, इस ट्राइंगल में परपेंडिकुलर सामने वाला होगा सी डी और नीचे बेस क्या होगा ए डी। ठीक है, और मुझे सी डी का पता है, सी डी कितना है 75, तो टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू 1 होती है, 1 is equals to seventy five upon A D. अगर मैं ए डी की इधर मल्टीप्लाई करूं तो ए डी कितना आ जाएगा, ए डी आ जाएगा 75 मीटर। ठीक है, तो ए डी आ गया 75। अब दूसरा ट्राइंगल हम कौन सा सिलेक्ट करेंगे, दूसरा ट्राइंगल मैं लेने जा रहा हूं सी डी बी। ध्यान से देखिए सी डी बी, ये भी एक राइट एंगल ट्राइंगल है ना मेरे पास, तो हम इस ट्राइंगल को ले लेते हैं इस बार। तो इन ट्राइंगल सी डी बी, इसमें देखिए सी डी बी ट्राइंगल में मैं लगाऊंगा tan thirty degree. Tan thirty is equals to perpendicular यानी कि C D upon base. Base देखिए कितना है, यहाँ से यहाँ तक ही पूरा बेस होगा। ठीक है, तो बी डी लिख लें बेस को हम, जब हमने ट्रायंगल बड़ा लिया है तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, बेस भी तो बड़ा आएगा, ठीक है। तो टेन थर्टी की वैल्यू होती है one by root three. C D हमें क्वेश्चन में दे ही रखा है, सी डी कितना है सेवेंटी फाइव। अब बी डी को देखिए जरा ध्यान से, बी डी को हम लिख सकते हैं A D plus A B. B से डी तक की जो डिस्टेंस है उसको हम टू पार्ट्स में लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते, तो हम लिख लेते हैं A D plus A B. अब ए डी की वैल्यू मैं जानता हूँ सेवेंटी फाइव है, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लीजिए, इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। तो यहाँ पर वैल्यूज को पुट करेंगे, one upon root three is equals to seventy five upon seventy five plus A B. यहाँ पर लिख लीजिए फ्रॉम इक्वेशन वन, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, seventy five plus A B is equal to seventy five root three. यहाँ से हम ऐसा करते हैं, ए बी निकालते हैं, ये सेवेंटी फाइव रूट थ्री, ये वाला जो है सेवेंटी फाइव, ये राइट हैंड साइड में जाकर क्या हो जाएगा, नेगेटिव का सेवेंटी फाइव। अब दोनों में से कॉमन ले लीजिए, तो कॉमन कितना आएगा, A B is equals to seventy five आ जाएगा कॉमन, यहाँ बचेगा रूट थ्री, यहाँ देखो रूट थ्री बचा, और ये जो सेवेंटी फाइव था ये बाहर जा चुका है तो यहाँ वन बचा, ठीक है। तो सेवेंटी फाइव ब्रैकेट में root three minus one metre, ये आ गया हमारा दोनों शिप्स के बीच की डिस्टेंस। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं, फिगर आपके सामने बनी हुई है लेकिन एग्जाम में फिगर बनी हुई नहीं आएगी, तो मैं आपको फिगर बनानी सिखाने जा रहा हूं कैसे बनती है। देखिए, a 1.2 metre tall girl spots a balloon moving with the wind. एक 1.2 मीटर टॉल गर्ल बना लेते हैं हम, ये है 1.2 मीटर टॉल गर्ल, ठीक है। Spots a balloon moving with the wind, एक इसने बैलून को देखा, इसने क्या किया, इसने एक बैलून को देखा, ये मान लेते हैं बैलून है, moving with the wind in the horizontal line, ये मूव कर रहा है बैलून हॉरिजॉन्टल लाइन, मतलब इस तरीके से, ये इस तरीके से मूव कर रहा है, ठीक है। At a height of 88.2 metre from the ground, ये मान लिया ग्राउंड है, ठीक है, 88.2 मीटर ऊपर है ये ग्राउंड से, कितना ऊपर है, 88.2 मीटर ये ग्राउंड से ऊपर है। क्लियर हुआ। The angle of elevation of the balloon from the eyes of the girl, या मान लिया हमने ये गर्ल की आईज है, यहां से angle of elevation जो बैलून का है, angle of elevation, elevation angle बनाने के लिए सबसे पहले हमें हॉरिजॉन्टल लाइन बनानी पड़ती है, ये मैंने बना ली हॉरिजॉन्टल लाइन, तो ये angle of elevation दिया हुआ है सिक्सटी डिग्री, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। आफ्टर सम टाइम, कुछ देर के बाद क्या हुआ, the angle of elevation reduces to thirty degree. Angle of elevation क्या हुआ, रिड्यूस हो गया, कितना हो गया, रिड्यूस होकर थर्टी डिग्री हो गया। अब देखिए ये बात समझने वाली है, यहाँ पर बच्चों को ये नहीं समझ में आता कि ये बैलून जो है वो हॉरिजॉन्टल में इस तरफ जाएगा कि इस तरफ जाएगा।
अब खुद सोचिए, अगर बैलून इसके पास आएगा, गर्ल की पास की साइड आएगा, तो अब हम इसको ऐसे ज्वाइन करेंगे तो एंगल ये बढ़ जाएगा, 60 से ज़्यादा हो गया एंगल। लेकिन ये कह रहे हैं कि एंगल 30 हो चुका है, तो एंगल 30 होने का मतलब क्या है कि बैलून जो है वो इस तरफ मूव कर रहा है, यहाँ कहीं पर बैलून आ गया होगा। क्यों? क्योंकि देखिए अगर मैं यहाँ से इसको ज्वाइन करूँ गर्ल की आइज से, तो यहाँ पर एंगल देखिए कम हो चुका है, यहाँ पर एंगल 30 हो गया है, और पहले एंगल कितना था, 60 था, पहले एंगल ज़्यादा था, अब एंगल कम है। ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो बैलून है वो इस तरफ आ रहा है। ये देखिए इतना समझ में आ गया। और फिगर आपके सामने इसमें दे ही रखी थी वैसे तो, लेकिन एग्जाम टाइम पे फिगर बनी हुई नहीं आती है, तो आपको ध्यान से समझना है फिगर कैसे बनती है। ठीक है, आप पूछ क्या रहे हैं ये आपसे, इसको भी हम ज्वाइन कर लेते हैं बेस पर, इसको आगे एक्सटेंड कर लेते हैं। ठीक है, ये मैं क्यों कर रहा हूँ अभी आपको सब समझ में आ जाएगा। अब देखिए, find the distance travel by the balloon during the interval. आपको ये डिस्टेंस निकालना है। Let us suppose ये एक्स है, ठीक है, हमने मान लिया ए पॉइंट से बी पॉइंट पर बैलून जो है वो चला गया है। ठीक है, और ये गर्ल की हाइट हमने मान ली सी डी। ओके, तो ए बी हमने ये डिस्टेंस मान ली थी, ये सी डी मान लिया, और यहाँ पर भी आप कुछ मान सकते हैं, ई एफ मान लीजिए। ठीक है, चलिए अब समझते हैं इस क्वेश्चन में हम क्या करने वाले हैं। यहाँ पर अगर कुछ नहीं आपको दिया हुआ है तो यहाँ पर भी आप कुछ मान सकते हैं, जी एच मान लीजिए। ठीक है, सब आपके सामने है, आप कुछ भी किसी भी चीज़ को लेट कर सकते हो। अब देखिए हम करेंगे कैसे इस क्वेश्चन को। एक बात सुनिए, जब इन्होंने हमें ये हाइट बता दी 1.2, तो इसके ठीक सामने ये भी 1.2, इसके ठीक सामने ये भी 1.2, ठीक है, ये सभी 1.2 होंगे। तो एक बात सुनिए, ये पूरी हाइट कितनी थी, 88.2। पूरी हाइट में से अगर मैं ये चीज़ माइनस कर दूं जी एच, तो ये क्या बचेगा, 88.2 में से 1.2 माइनस कर दीजिए, ऊपर वाला कितना आ जाएगा 87। जैसा कि हम लिख के देखते हैं इसको कैसे बता रहा हूं मैं आपको। As it is given that C D be the height of the girl, यहां पर लेट कर लीजिए, let C D be the height of the girl. ठीक है, now A H is equals to 88.2। Question में गिवन दे रखा है ना ये height of the balloon, balloon कितनी हाइट पर है, 88.2 मीटर फ्रॉम द ग्राउंड। अब सी डी जो है हमारा, C D is equals to G H is equals to E F. अभी मैंने बताया था ना ये तीनों इक्वल होंगे नीचे वाली लाइंस, ये सभी कितनी है 1.2 मीटर। तो बताइए ए जी कितना होगा, ये बताइए ए से जी तक कितना होगा, ये, ये कितना होगा। तो ये निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पूरी ए एच में से, ए एच में से हम नीचे वाला पार्ट सब्ट्रैक्ट कर देंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है। यानी कि 88.2 में से 1.2 माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा, ए जी बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ ए जी निकालने के लिए हमें क्या करना है, ए एच में से सब्ट्रैक्ट करना है जी एच को। ए एच कितना है 88.2 और जी एच कितना है 1.2, तो मेरे पास 87 मीटर आ गया ए जी, ठीक है। अब ए जी 87 है तो ए जी किसके इक्वल है, देखिए सामने जरा, ए जी के सामने बताइए मुझे, ए जी के ठीक सामने क्या है, बी ई, तो बी ई भी कितना हो जाएगा 87। क्लियर हो गया यहाँ तक? मैं ऐसा क्यों फाइंड कर रहा हूँ, बच्चे कहते हैं सर हमें नहीं पता लग पाता कि ऐसा क्यों करते हैं। तो ऐसा मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जो मैं ट्राइंगल लेने वाला हूँ अभी, ये वाला ट्राइंगल राइट एंगल ट्राइंगल है, और यही ट्राइंगल क्यों सेलेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर मुझे एंगल पता है, ठीक है। तो इस ट्राइंगल में जो परपेंडिकुलर है वो ए जी है, और ए जी मैंने इसीलिए निकाल लिया है। इसी तरीके से मैं जब दूसरा ट्राइंगल लूंगा, दूसरा ट्राइंगल कौन सा है, ये वाला। यही ट्राइंगल क्यों ले रहा हूं मैं, क्योंकि इसमें एंगल दिया हुआ है 30 डिग्री, तो इसमें भी मेरे को बीई की जरूरत पड़ने वाली है, तो इसलिए मैंने बीई भी यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे कैसे। सबसे पहले हम लिखेंगे in triangle A C G, in triangle A C G, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ tan sixty degree is equals to A G upon C G. क्यों? क्योंकि टेन सिक्सटी, टेन थीटा कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। यहाँ से ए जी कितना है मेरे सामने, देख सकते हैं आप, ए जी कितना है 87, और टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री, और नीचे कितना है सी जी, ठीक है। अब देखिए सी जी को हम यहाँ ले जाते हैं, C G is equals to eighty seven upon root three. ये हमने क्या किया, रूट थ्री को नीचे ले आए और सी जी को ऊपर, क्रॉस मल्टीप्लाई तो कर ही सकते हैं ना। तो यहाँ से सी जी आ जाएगा मेरे पास eighty seven upon root three metre. आगे चलते हैं, दूसरा ट्राइंगल देखते हैं। हमारे पास दूसरा ट्राइंगल कौन सा है, दूसरा ट्राइंगल है हमारे पास बी सी ई। तो हम लिखेंगे इन ट्राइंगल बी सी ई। इस ट्राइंगल में क्या लिखेंगे हम, टेन थर्टी, इसमें हमारे पास एंगल है जो है वो 30, इस ट्राइंगल में एंगल 30 डिग्री है, तो tan thirty is equals to B E upon C E. देखिए ध्यान से, इसमें गलती नहीं करनी है। इस ट्राइंगल में परपेंडिकुलर तो हो गया बी ई और बेस क्या हो गया सी ई, ठीक है, यहाँ पर गलती नहीं करनी है। नीचे क्या आएगा सी ई। अब जरा ध्यान से देखिए, अगर हम सी ई कैसे बना है, सी ई बना है सी जी प्लस जी ई, समझ में आया? तो सी ई की जगह मैं लिख सकता हूँ सी जी प्लस जी ई।
टेन थर्टी की वैल्यू कितनी है, टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री, और बी ई कितना है, बी ई है हमारा एट्टी सेवन, तो नीचे आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा एट्टी सेवन। बी ई की वैल्यू लिखी एट्टी सेवन, सी ई को मैंने क्या कर लिया, सी ई को मैंने ब्रेक करके लिख लिया सी जी प्लस जी ई। तो ध्यान से देखिए ये क्या है, एक्स, तो इसके ठीक सामने ये भी क्या हो जाएगा, एक्स, ठीक है। तो हम क्या लिख लेंगे, जी ई की जगह पर लिख लेते हैं एक्स, तो यहाँ आएगा one upon root three is equal to eighty seven upon C G plus X. Clear हो गया यहाँ तक। अब देखिए ध्यान से सुनिए, इसको मैं मान लेता हूँ इक्वेशन नंबर वन। यहाँ पर देखो, अब अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर लूँ तो ये कितना आ जाएगा, C G plus X is equal to eighty seven root three. समझ में आ गया, ये इधर मल्टीप्लाई हुआ और रूट थ्री इधर। यहाँ पर मेरे को एक्स निकालना है तो मैं क्या करूँगा, eighty seven root three minus C G. तो देखिए एक्स इज इक्वल टू कितना बैठेगा यहाँ पर, x is equal to eighty seven root three minus C G की वैल्यू पुट करते हैं। सी जी की वैल्यू जो है उसको पुट करते हैं यहाँ पर eighty seven upon root three, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन, मैंने सी जी की वैल्यू पुट कर दी। अब देखिए यहाँ पर नीचे क्या है, वन है। यहाँ पर अगर मैं एलसीएम लूँ, वन और रूट थ्री का एलसीएम आएगा रूट थ्री, इसकी मल्टीप्लाई इससे कर दीजिए तो एट्टी सेवन रूट थ्री की मल्टीप्लाई हो जाएगी रूट थ्री से, और वन की मल्टीप्लाई हो जाएगी एट्टी सेवन से। वन इंटू एट्टी सेवन होता है एट्टी सेवन, ठीक है। ये मैंने सिर्फ एलसीएम लिया है और कुछ खास इसमें नहीं किया। अब देखिए eighty seven root three into root three, root three into root three कितना हो जाता है, थ्री हो जाता है, ठीक है। तो एट्टी सेवन मल्टीप्लाई बाय थ्री हो जाएगा, माइनस क्या है एट्टी सेवन और नीचे क्या है रूट थ्री। अब ध्यान से अगर हम देखें तो ऊपर कुछ कॉमन आ रहा है, यस एटी सेवन जो है हमारा कॉमन आ रहा है। यहाँ क्या बचेगा थ्री माइनस और यहाँ पर क्या बचेगा वन। ये कैसे हुआ, देखो जब एटी सेवन बाहर चला गया यहाँ से तो यहाँ थ्री बचा और माइनस का साइन लगाएंगे, और यहाँ से भी एटी सेवन बाहर चला गया कॉमन, तो यहाँ कुछ नहीं बचा तो वन लिखते हैं, ठीक है। और नीचे क्या है रूट थ्री। बस हमारा क्वेश्चन अब होने ही वाला है, सिर्फ अब कैलकुलेशन बची है। तो एट्टी सेवन थ्री में से वन गया टू, अपॉन में क्या आएगा रूट थ्री। तो चलिए हम इसको कर लेते हैं रेशनलाइज। रेशनलाइज करना ज़रूरी होता है जब नीचे कुछ भी रूट वाली वैल्यू आ रही होती है। तो ऊपर नीचे हम रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, eighty seven multiply two multiply root three upon में आ जाएगा थ्री। थ्री से इसको कट कर लीजिए, थ्री टू जा सिक्स।
थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। तो इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, साथ में रूट थ्री लिखेंगे और हमारा answer x is equal to, तो ट्वेंटी नाइन इंटू टू करेंगे फिफ्टी एट, साथ में है रूट थ्री, तो फिफ्टी एट रूट थ्री क्या आ जाएगा मेरा x की वैल्यू। यही तो हमें फाइंड करना था, तो यही हमारा हो जाएगा आंसर। तो ऐसी और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you.